हेलो दोस्तों, परिचय के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस एपिसोड में हम देखेंगे कि कैसे भी हम किसी लैपटॉप या कंप्यूटर की रैम को पता कर सकते हैं। तो बिना देरी किए हुए आइए दोस्तों, सबसे पहले दिस pc पर हमें डबल क्लिक करना है। इसके बाद लेफ्ट साइड में दिस pc पर राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों, सामने जो स्क्रीन आएगी उस पर हमें इंस्टॉल्ड रैम मिल जाएगी। जैसा कि देख सकते हैं, ये लैपटॉप है, एचपी का लैपटॉप है, 2020 मॉडल है। इंस्टॉल्ड रैम है इसमें आठ जी बी। इसी तरीके से कुछ और भी जानकारी हम इसमें से देख सकते हैं, जैसे कि processor, processor A M D Ryzen है और इसमें ग्राफिक्स वगैरह, ग्राफिक कार्ड रेडियन का ग्राफिक कार्ड है। इसी तरीके से विंडो अगर आपको देखनी है तो विंडो, विंडो 10 है इसमें, जो कि 2/11 को इंस्टॉल्ड हुई है इसमें। थैंक यू दोस्तों परिचय के प्लेटफॉर्म पर आने के लिए।